क्वेश्चन देखिए thirty two number cos x by x, तो इसको भी मान लेते हैं, माना एफ एक्स बराबर में कॉस एक्स बटा एक्स, तो एफ डैश एक्स निकालने के लिए फॉर्मूला आपका हो जाएगा limit h tends to zero f x plus h minus में एफ एक्स बटा में एच। चलिए रखते हैं limit h tends to zero, यहाँ हो जाएगा आपका कॉस एक्स प्लस एच बटा में एक्स प्लस एच, अच्छा और माइनस कॉस एक्स बटा एक्स और इसी के बटा में है आपका एच। ऊपर एलसीएम लेते हैं, देखते हैं क्या आता है। Limit h tends to zero, ऊपर एलसीएम लेंगे तो होगा एक्स प्लस एच इंटू में एक्स, इसमें से भाग करेंगे एक्स जाके इंटू करेगा तो x cos x plus h, अच्छा इसमें इससे भाग करेंगे यह जाके ऊपर इंटू करेगा तो हो जाएगा आपका एक्स कॉस एक्स माइनस का एच कॉस एक्स, और इन सब के बटा में क्या है यहाँ पर एच है, ये पलट के इसमें गुना कर जाएगा। ऊपर देखो limit h tends to zero, इन दोनों में से एक्स कॉमन कर लो तो बचेगा cos x plus h minus में कॉस एक्स और माइनस एच कॉस एक्स बटा में एच इंटू में x plus h into x, ऐसे लिख सकते हैं। चलिए अब देखिए यहाँ cos C minus cos D का फॉर्मूला लगाते हैं, limit h tends to zero x यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, तो यहाँ हो जाएगा आपका cos C minus cos D का फॉर्मूला माइनस का two sine x plus h plus x by two and sine x plus h minus का एक्स बाई में टू, ठीक है, और फिर माइनस का एच कॉस एक्स बटा में h into x plus h into x, ठीक है। चलिए अब देखते हैं यहाँ पर limit h tends to zero, यहाँ x है या इंटू कर देते हैं माइनस का टू एक्स कर देते हैं, माइनस का two x sine two x plus h बटा टू और साइन यहाँ आ जाएगा आपका एच बटा टू माइनस का एच कॉस एक्स और इसके बटा में आपका h into x plus h into x, अलग अलग डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो limit h tends to zero minus का two x sine two x plus h बटा टू साइन एच बटा टू और इसके बटा में आएगा h x plus h into x minus limit h tends to zero h cos x बटा में h into x plus h into x, ठीक है। चलिए आगे अब इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ यह एच एच कट जाएगा। देखिए अब यहाँ पे ये माइनस एक्स बाहर निकाल देते हैं, लगाते हैं limit h tends to zero इसके साथ और इसको अलग कर लेते हैं। Sine two x, sine two x plus h बटा टू और बटा में एक्स प्लस एच बटा में एक्स। अच्छा एक और काम यहाँ पे कर सकते थे, काट भी सकते थे एक्स से एक्स, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, नहीं भी काटेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। इंटू में एक्स रहने दो, into limit h tends to zero, यहाँ पे देखिए साइन एच बटा टू है, ठीक है, और यह टू इसके डिवाइड में आ जाएगा तो यह भी एच बटा two minus limit h tends to zero cos x बटा में एक्स प्लस एच इंटू में एक्स। चलिए अब देखते हैं, यहाँ जीरो पुट करते हैं, माइनस का एक्स साइन क्या हो जाएगा टू एक्स प्लस जीरो बटा टू बटा में x plus zero into x, और इसका वैल्यू तो वन हो जाएगा, और माइनस यहाँ पुट करोगे तो cos x बटा में एक्स प्लस जीरो इंटू में एक्स, ठीक है। चलिए देखते हैं, तो यहाँ क्या हो जाएगा भैया, माइनस का x, यहाँ टू एक्स बाई टू यानी कि एक्स ही आ जाएगा, साइन एक्स और बटा में आपका एक्स स्क्वायर और माइनस कॉस एक्स बटा में यहाँ भी एक्स स्क्वायर ही होगा, एक्स और एक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा। एलसीएम ले लेते हैं यहाँ पर, तो आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पे एक्स स्क्वायर एलसीएम में, यहाँ minus x sine x minus cos x और बटा में एक्स स्क्वायर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Next question.